प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप चाहते हैं कि आपके पास सबसे पहले वीडियो पहुंचे तो प्लीज़ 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 बगल वाले घंटे को जोर से दबा दीजिएगा। cholesterol क्या होता है, खून में cholesterol की मात्रा क्यों बढ़ जाती है, कौन सी चीज़ ऐसी हैं जिन्हें खाने पर आपका cholesterol लगातार बढ़ता चला जाता है और कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें आप खाते हैं तो आपका cholesterol नॉर्मल बना रहता है। cholesterol की जांच कैसे की जाती है, cholesterol के पैरामीटर कितने हैं, आपका cholesterol कितना रहना चाहिए ताकि आप कह सकें कि आप स्वस्थ हैं, आप cholesterol में कौन सी दवाई का सेवन करें, ये सब बताया मैंने आपको अपनी इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है sachin dev और आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपके मन में उठ रहे हर सवाल का जवाब आपको मिल जाए। वीडियो को अंत तक देखना जरूरी इसलिए ताकि आप cholesterol से पूरी तरह से रूबरू हो जाएं, आपको पता चल जाए आपको परहेज क्या करना है और आपको क्या चीज नहीं खाने है। दोस्तों चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेकिन मैं फिर से बता दूं वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों ताकि आप अच्छे से इस वीडियो को समझ पाएं। cholesterol जैसे विषय के बारे में लोगों को ज़्यादा जानकारी नहीं होती है और शरीर में बढ़ रहे cholesterol को हम नज़रअंदाज कर देते हैं। बढ़े हुए cholesterol से इस्कीमिक, जो कि दिल की एक बीमारी है, उसका खतरा बढ़ जाता है। इस बीमारी से दिल में खून व ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाता है, जिससे हार्ट अटैक का खतरा काफ़ी बढ़ जाता है। केवल भारत में ही करीब 20 लाख लोग दिल की बीमारी के चलते अपनी जान गंवा देते हैं। cholesterol मोम की तरह चिकना व पीले कलर का पदार्थ होता है, जो कि हमारे शरीर के लिए खून जितना ही आवश्यक होता है। cholesterol से लीवर में बाइल एसिड का निर्माण होता है, जो कि खाना पचाने में सहायक होता है। 70% cholesterol हमारे लीवर द्वारा बनाया जाता है, बाकी 30% हमें भोजन से प्राप्त होता है। cholesterol दो प्रकार का होता है, LDL यानी low-density lipoprotein, इसे bad cholesterol बोला जाता है। दूसरा होता है HDL, high-density lipoprotein, इसे good cholesterol बोला जाता है। LDL वही cholesterol होता है जो आर्टरी यानी धमनियों में जमने लगता है। सबसे ज़्यादा LDL डीप फ्राइड चीज़ों और नॉन वेज में पाया जाता है। तला हुआ नॉन वेज LDL को सबसे ज़्यादा बढ़ाता है। इसके अलावा मैदा, घी, बटर, डालडा, केक, पेस्ट्री, अंडे, शराब, सिगरेट, मिठाई से भी cholesterol बढ़ जाता है। cholesterol खून ले जाने वाली नसों में जम जाता है, जिससे नसों में प्रेशर और ब्लॉकेज बढ़ जाता है, जिससे किसी भी वक्त हार्ट अटैक और ब्रेन स्ट्रोक आने का खतरा बढ़ जाता है। कुछ विशेष लक्षण होते हैं जो बढ़े हुए cholesterol और दिल की बीमारी को दर्शाते हैं। ऐसे लक्षणों को बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें। हाथ पैरों का सुन्न हो जाना, कई बार पैरों में ऐंठन हो जाना, रात को सोते सोते या बैठे बैठे नस का चढ़ जाना और अक्सर पैरों में चींटी काटना या झुंझुनी होना। इसके अलावा अगर आपके हाथ पैर ठंडे रहते हों तो ये बढ़े हुए cholesterol का कारण हो सकता है। जल्दी थकान या ज़्यादा पसीना आना, थोड़े से काम में जल्दी हाँफ जाना, या जो लोग रोज़ाना थका हुआ सा महसूस करते हैं या जिन्हें लगातार आलस या सुस्ती आती है, तो उन्हें एक बार ज़रूर cholesterol की जांच करानी चाहिए। अब बात आती है आपको क्या खाना है या क्या नहीं खाना है। आपको वो फल खाने हैं जिनमें साइट्रिक एसिड होता है, यानी जो फल खट्टे होते हैं। आपको नींबू पानी पीना चाहिए, आप दलिया खा सकते हैं, आप ओट्स खा सकते हैं। लहसुन का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें, यह बढ़े हुए cholesterol और बढ़े हुए बीपी को कम करता है। बादाम और अखरोट का इस्तेमाल भी LDL को कम करता है, यानी bad cholesterol को कम करता है। अब उन चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो आपको नहीं खानी है। आपको रिफाइंड ऑयल यूज़ नहीं करना है। आपको अगर सब्जी में इस्तेमाल करना है तो आप सरसों का तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, आप ऑलिव ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हीं दो तेलों को आप सब्जी में, खाने में इस्तेमाल करें। इसके अलावा आप मूंगफली का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा होता है। इसके अलावा उड़द की दाल आपको नहीं खानी है। चावल, मैदा, pastry, oily food, fast food जैसे बर्गर, पिज़्ज़ा आपको नहीं खाने हैं। कॉफ़ी का सेवन आपको नहीं करना है। डीप फ्राइड चीज़ों से आप परहेज़ करें। नेक्स्ट अब मैं आपको बताऊंगा कि cholesterol की जांच कैसे की जाती है। खून में cholesterol की जांच करने के लिए एक टेस्ट किया जाता है जिसे लिपिड प्रोफाइल टेस्ट कहते हैं। इसमें चार तरह के cholesterol की जांच की जाती है। पहला है टोटल cholesterol, दूसरा LDL, तीसरा HDL और चौथा triglyceride. Total cholesterol LDL और HDL का कॉम्बिनेशन होता है। टोटल cholesterol 200 mg पर डीएल से कम रहना चाहिए। अगर यह 200 से दो सौ उनतालीस mg पर डीएल के बीच में है तो cholesterol बढ़ा हुआ माना जाता है। और अगर यह मात्रा 240 से ऊपर है, यानी 240 mg पर डीएल से ज़्यादा है, तो इसे हाई रिस्क माना जाता है। अब बात करते हैं दूसरे नंबर पर आता है जो LDL यानी bad cholesterol. अगर इसकी मात्रा 100 mg पर डीएल से नीचे है तो यह सेहत के लिए अच्छा होता है। अगर इसकी मात्रा 100 से एक सौ उनतीस mg पर डीएल से ज़्यादा है तो इसे कम अच्छा माना जाता है सेहत के लिए। अगर इसकी मात्रा 130 से 190 mg पर डीएल के बीच में है तो यह शरीर के लिए बहुत अधिक होती है। और अगर इसकी मात्रा 190 से ऊपर है, यानी 190 mg पर डीएल से ज़्यादा है, तो यह शरीर के लिए हाई रिस्क माना जाता है। तीसरे नंबर पर आता है HDL यानी high-density lipoprotein, जो कि अच्छा होता है सेहत के लिए। यह जितना ज़्यादा अधिक होगा उतना ही हार्ट की प्रॉब्लम कम होगी। अगर इसकी मात्रा 40 mg पर डीएल से कम है तो हार्ट की प्रॉब्लम का खतरा ज़्यादा होता है। अगर इसकी मात्रा 40 mg पर डीएल से ऊपर है तो यह सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है, आपको दिल की बीमारी उतनी ही कम होगी। लास्ट आता है ट्राइग्लिसराइड। अगर इसकी मात्रा 150 mg पर डीएल से कम है तो यह शरीर के लिए नॉर्मल होता है। अगर इसकी मात्रा 150 mg पर डीएल से लेकर 199 mg पर डीएल तक है तो यह तो यह शरीर के लिए थोड़ा ज़्यादा होता है। अगर इसकी मात्रा 200 से 500 mg पर डीएल के बीच है तो यह शरीर के लिए बहुत ही खतरनाक होता है।
दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको समझाया कि cholesterol क्या होता है, किस चीज़ के खाने से बढ़ जाता है, कौन सी चीज़ें cholesterol को घटाने में सहायक होती हैं और cholesterol के पैरामीटर क्या हैं। अब बात करूँ cholesterol के इलाज की। आप cholesterol को कम करने के लिए किन दवाओं का प्रयोग कर सकते हैं। पहली दवाई है एटोरवास्टेटिन। दोस्तों, यह एक साल्ट का नाम है। अलग अलग कंपनीज अलग अलग नामों से इस साल्ट की दवाई बनाती हैं। आप किसी भी कंपनी की दवाई ले सकते हैं। मेन चीज़ होती है साल्ट। तो अगर आप किसी भी मेडिकल स्टोर वाले से ये साल्ट बोलेंगे तो वो आपको ये आसानी के साथ प्रोवाइड करा देगा। इसकी मात्रा जो है वो है 20 एम जी यानी 20 एम जी। तो आपको मेडिकल स्टोर पर जाकर बोलना है कि आपको एटोरवास्टेटिन 20 एम जी में चाहिए। अब इसे कैसे लेना है ये बताता हूँ। आपको रोज़ाना एक गोली खाना खाने के एक घंटे बाद सादे पानी से लेनी है। इसका सेवन रात को ही करना है। एक दिन में केवल एक ही गोली आप ले सकते हैं। दूसरी दवाई जो आपको लेनी है वो है फ्लैक्सीड ऑयल के कैप्सूल। फ्लैक्सीड ऑयल अलसी के तेल को कहा जाता है। मार्केट में आपको बहुत सी कंपनीज के फ्लैक्सीड ऑयल कैप्सूल मिल जाएंगे। इसे लेने का तरीका आपको बताता हूँ। एक कैप्सूल सुबह व एक कैप्सूल शाम को खाना है, खाना खाने के एक घंटे बाद। तीसरी दवाई और जो लास्ट दवाई है वो है गार्लिक ऑयल कैप्सूल यानी लहसुन के तेल के कैप्सूल। इसको भी आप एक सुबह व एक शाम खा सकते हैं, खाना खाने के एक घंटे बाद। अगर आपको गार्लिक ऑयल कैप्सूल ना मिले तो आप लहसुन की कली का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आपको दो कली सुबह व दो कली शाम को खानी है। दोस्तों, ये तीनों दवाई आपको एक साथ चलानी है। Atorvastatin 20 M G tablet, flaxseed oil capsule और गार्लिक ऑयल कैप्सूल। आप देखेंगे कि बहुत ही जल्दी आपका cholesterol कम हो जाएगा और नॉर्मल रेंज में आ जाएगा। आप इन सभी चीज़ों को रोज़मर्रा की लाइफ में इस्तेमाल करें और अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और जो व्यूअर्स इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली वीडियो में जल्द ही मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। धन्यवाद दोस्तों।